Hello friend, popular TV serial Ghum Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि रजत को हुआ जिगर पर शक, किया चोरी छुपे उसका पीछा तो वही रजत के हाथ लगा सभी की बेगुनाही का सबसे बड़ा सबूत। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ ईशा के पैरों तले ज़मीन ही खिसक जाती है जब वो देखती है कि कैसे ठक्कर परिवार उसकी बेटी सभी को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल रहा है तो वहीं ईशा का भयंकर गुस्सा रजत पर फूट पड़ता है और वो जमकर रजत को फटकार लगाती है, जहाँ मीनू भी बुरी तरह से अमन पर भड़क जाती है और कहती है कि रजत जीजू जैसा इंसान वास्तव में इंसानियत के लायक ही नहीं है। मेरी सभी ताई ने क्या कुछ नहीं किया उन लोगों के लिए और आज जब मेरी ताई पर गलत इल्ज़ाम लगे तो कोई उन पर यकीन तक नहीं करना चाहता। तो वही अमन खुद भी काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है क्योंकि जितना वो सभी को जानता है उसने आज तक ना गलत किया है और ना कभी गलत होने दिया है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अमन सभी का साथ देगा और रजत को समझाने की कोशिश करेगा और कहेगा कि भाई तुझे एक बार पर्सनली सच्चाई का पता लगाना चाहिए। तो वही रजत घर में चल रहे इन तमाशों से परेशान हो जाएगा और सच्चाई का पता लगाने के लिए कड़ी से कड़ी जोड़ने लग जाएगा, जहां रजत अपने दिमाग पर जोर डालेगा और उसे याद आएगा कैसे जब वो आइसक्रीम पार्लर गया था तब उसने जिगर को देखा था किसी लड़की से बात करते हुए और जब उसने पूछा तो वो बातों को गोल गोल घुमा रहा था और झूठ बोल दिया था कि वो जॉब की बात करने गया था, जबकि सभी तो खुद मेरे पास आई थी जिगर के लिए नौकरी की बात करने के लिए, जहां रजत को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां सभी लोग आपस में बैठे होंगे, एक साथ बात कर रहे होंगे, नाश्ता कर रहे होंगे, जहां जिगर के पास अचानक से एक कॉल आएगा जिसे सुनते ही वो हड़बड़ाहट में घर से बाहर निकल जाएगा। तो वहीं रजत जिगर को नोटिस करेगा और चोरी छुपे उसका पीछा करेगा, जहां जिगर तापसी को उसकी मां लौटा देगा और कहेगा कि शाबाश जो तूने मेरी बात मान ली, वरना आज तू अपनी माँ की मौत का मातम मना रही होती। लेकिन हर कोई तेरी तरह समझदार नहीं होता है। बेचारी वो सभी, काश उसने मेरी बात मान ली होती, एक रात गुजार ली होती मेरे साथ, तो आज वो भी हम सबके साथ खुशी खुशी घर में रह रही होती। पर उसने मुझे मना किया, मुझे रिजेक्ट किया, बस यही बात मुझे चुभ गई। इसलिए देखा ना क्या हाल किया मैंने उसका, घर से तो गई गई, साथ में इज्जत से भी गई। जहां जिगर के खुलासे से रजत के पैरों तले जमीन ही खिसक जाएगी, जिसके बाद रजत उठाएगा बड़ा कदम। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।